हर उस चीज का नाम जिसे गिना नहीं जा सकता। बात नंबर एक, हर उस चीज का नाम जिसे गिना नहीं जा सकता। ग्लास को तो गिन सकते हो पर इसके अंदर पानी को नहीं गिन सकते। दिख रहा है मेरे ग्लास में थोड़ा सा पानी है। ग्लास को तो गिन सकते हो पर पानी को नहीं गिन सकते। यूं नहीं कह सकते आज मैंने पांच पानी पिए, कल मैं पचास पानी पीने की पुरजोर कोशिशें करूंगा। हम्म, पानी को एक दो तीन चार नहीं किया जा सकता। तो हर उस चीज का नाम जिसे एक दो तीन चार नहीं कर सकते। जैसे आप दुकान पे जाते हो, आपको चावल खरीदने हैं, आप ये थोड़ी ना बोलोगे दुकानदार को भाई मेरे फैमिली में ना पांच मेंबर हैं, हर मेंबर ना दस चावल तो खा ही लेगा, पचास चावल दे दो, ऐसे थोड़ी ना बोलोगे। तो ऐसी चीजों के नाम जिन्हें आप एक दो तीन चार नहीं कर सकते ना, उन्हीं को इंग्लिश ने कह रखा है कैसा नाउन, अनकाउंटेबल। पर एक बात बता रही हूं बेटा, जिन चीजों को हम गिनते नहीं है ना, उन्हें हम मेजर जरूर करने की कोशिश करते हैं। जैसे अभी अभी मैंने आपको कहा चावल, इसे गिना तो नहीं जा सकता, पर चावल को मेजर जरूर किया जा सकता है केजी में, ग्राम्स में। पानी को गिना तो नहीं जा सकता, लेकिन मेजर जरूर किया जा सकता है लीटर्स में। तो हर वो चीज जिसे गिन नहीं सकते वो अनकाउंटेबल है। अगर आप उसे मेजर कर रहे हो तो भी अनकाउंटेबल है, गिन नहीं रहे तो भी अनकाउंटेबल, मेजर कर रहे हो तो भी अनकाउंटेबल। और ध्यान से सुनना आप मेरी अगली बात, बोर्ड पे नजर रखिएगा, ना गिन पा रहा हूं ना माप पा रहा हूं तो भी अनकाउंटेबल। मेरी तरफ ध्यान दो, हर वो चीज का नाम जिसे गिन नहीं सकते अनकाउंटेबल, हर वो चीज का नाम जिसे मापा नापा या तोला जा सकता है अनकाउंटेबल, हर उस चीज का नाम जिसे ना गिन रहे हो ना माप रहे हो ना तोल रहे हो तो भी अनकाउंटेबल। कैसे? जिसे गिना नहीं जा सकता पानी, पर मापा जाता है पानी, पानी को गिनते नहीं है ना, पर लीटर्स में माप तो सकते हैं, तो अनकाउंटेबल हुआ। अब ऐसी चीजें जिन्हें ना गिन रहे हैं मैम, ना माप रहे हैं, ना गिन रहे हैं ना मेजर कर रहे हैं, ना काउंट कर पा रहे हैं ना मेजर कर पा रहे हैं। अब ऐसी कौन सी चीजें हैं? फीलिंग्स, खुशी। गिनते हो? मेरे पास आज दस खुशियां आई, कल तो तीन दुख आए थे। ऐसे करते हो क्या? नहीं, गिन नहीं सकते ना। कभी नापा है खुशियों को? 500 ग्राम खुशी मिली, बड़ा अच्छा लगा, अब तक तो 100-100 ग्राम ही मिल रही थी। नहीं करते ना। तो हर वो चीज, अब ये खुशी, प्यार, दुख, दर्द, तकलीफें, ये क्या है? ना गिन सकते हो, ना नाप सकते हो, ना तोल सकते हो, इसलिए ही तो ये अनकाउंटेबल है। इसीलिए तो ये कैसे नाउन है बेटा? अनकाउंटेबल है।